दिल्ली की लाइफलाइन मेट्रो सेवा 22 मार्च से बंद होने से इस पर आर्थिक बोझ बढ़ता जा रहा है। इसे कम करने के लिए DMRC ने अपने चौदह हजार से ज्यादा कर्मचारियों के भत्ते और सुविधाओं में 50 फीसदी की कटौती का फैसला किया है। अगस्त महीने से मेट्रो स्टाफ को पर्क्स और अलाउंस बेसिक salary का पंद्रह दशमलव सात पाँच फीसदी ही मिलेगा, जो पहले तीस फीसदी से ज्यादा था। DMRC ने इस फैसले के लिए बढ़ते वित्तीय संकट का हवाला दिया है। Delhi Metro Rail Corporation की सेवा 22 मार्च से बंद है, जिसे पाँच महीने बाद भी शुरू नहीं किया जा सका है। सेवा बंद होने से DMRC को होने वाली आमदनी ठप पड़ी है। एक अनुमान के मुताबिक उसे अब तक 1500 करोड़ का नुकसान हो चुका है और उसे अपने स्टाफ को तनख्वाह देनी पड़ रही है। वित्तीय संकट बढ़ने पर DMRC ने कहा है कि मेडिकल ट्रीटमेंट, टीए और डीए जैसी सुविधाएं मेट्रो स्टाफ को मिलती रहेंगी, लेकिन तमाम तरह के एडवांस पर भी अगले आदेश तक रोक लगा दी गई है। इनमें festival advance, multipurpose advance, house building advance और लैपटॉप एडवांस जैसे कई एडवांस शामिल हैं। DMRC ने जापान की एजेंसी JICA से मेट्रो परियोजनाओं के लिए पैंतीस हजार एक सौ अट्ठानवे करोड़ रुपए का भारी भरकम लोन लिया है, जिसे DMRC को 30 साल में चुकाना है। DMRC ने अब तक तीन हजार तीन सौ सैंतीस करोड़ लोन चुकाया है और उसे अभी भी इकतीस हजार आठ सौ इकसठ करोड़ का लोन चुकाना है। चालू वित्त वर्ष में DMRC को एक हजार दो सौ बयालीस दशमलव आठ तीन करोड़ का लोन भरना है, लेकिन अब तक निगम सिर्फ उन्यासी दशमलव एक नौ करोड़ ही चुका पाया है। बाकी एक हजार एक सौ तिरसठ दशमलव छह चार करोड़ लोन इस वित्त वर्ष का भरना बाकी है, जिसके चलते ये कटौती की गई है। Bureau report, gonews.